नमस्कार दोस्तों, welcome to RAMESH ACADEMY। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो में हम लोग देख लेंगे देखेंगे रेलवे ग्रुप डी परीक्षा 2022 से इम्पोर्टेंट नोटिस जो आया है उसके बारे में हम लोग देखेंगे कि क्या इम्पोर्टेंट नोटिस है। इसके अंतर्गत जो नोटिस आया है वह ग्रुप डी का जो पोस्ट होता है लेवल वन का, उसमें उसका एलिजिबिलिटी जो है चेंज कर दिया गया है। रिवाइज्ड एलिजिबिलिटी आया है, जो कि पहले अभी तक टेंथ था, अभी जो है वह आईटीआई और अप्रेंटिस जरूरी कर दिया है ग्रुप डी के लेवल पोस्ट में। तो हम लोग देखेंगे कि क्या नोटिस है। उसके साथ साथ हम लोग देखेंगे कि 10th pass के लिए कौन-कौन सा पोस्ट अभी बाकी रह गया है, यह हम लोग देखेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं। चूँकि अभी जो इसके पहले जो वैकेंसी आया हुआ था जो कि 2018 और 2019 का, उसमें जो है पहले आईटीआई किया, किया था, लेकिन काफ़ी प्रोटेस्ट लड़के सबके करने के बाद में उसको आईटीआई को हटाकर ग्रुप डी को कर दिया था। ग्रुप डी में जो है वह मैट्रिक लेवल जो भी कैंडिडेट थे वे सभी उसमें एलिजिबल कर दिया था। तो आइए देखते हैं क्या नोटिस ऑफिशियल नोटिस आया है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपको रेलवे से रिलेटेड पल पल की खबर जो आपको आता है उसको यहाँ पे दिया जाएगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं इंडियन रेलवे के द्वारा वह government of India, ministry of Indian railway, railway board के द्वारा यह नोटिस जारी किया गया है। जारी किया गया है कि लेवल वन में जो क्वालिफिकेशन से रिलेटेड जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसको जो है रिक्यूसाइट किया गया है, यानी कि चेंज कर दिया गया है। को इसमें लिखा गया है जैसे कि the one time exemption granted by Indian Railways in employment notice number two slash twenty eighteen and R C C one slash twenty nineteen issued by in railway recruitment board in February 2018 and March 2019 respectively was only a special dispensation for those recruitment drives and same has now been withdrawn। मतलब यहाँ पे जो जैसे कि मैंने बताया कि आपका जो 2018 और 2019 में जो वैकेंसी आई थी ग्रुप डी का, वहाँ पे ओनली मैट्रिक को अलाउ किया गया गया था, यानी कि जो भी स्टूडेंट मैट्रिक के किए थे वे सभी ग्रुप डी पोस्ट के लिए एलिजिबल थे, लेकिन उसको जो है हटाकर हटा दिया गया है, यानी कि अब ग्रुप डी पोस्ट के लिए मैट्रिक के अलावा भी आईटीआई होना जरूरी है। यहाँ पे देख लेते हैं उसके बाद में क्या लिखा हुआ है। The minimum education qualification for all future recruitments to be notified after fifteen six twenty nineteen level one of the pay matrix in technical department such that civil engineering, mechanical, electrical and signal and telecommunication departments and catering wing of railway will be 10th pass plus national apprenticeship Apprenticeship certificate NAC granted by National Council for Vocational Training और 10th pass plus ITI. All aspiring candidates may please note the above and be prepared accordingly. मतलब इसमें स्पष्ट रूप से बोल दिया गया है कि जो भी civil engineering, mechanical, electrical, signal telecommunication से रिलेटेड जो ग्रुप डी के पोस्ट होंगे और कैटरिंग विंग ऑफ रेलवे से रिलेटेड जो पोस्ट होंगे उसके लिए 10th पास तो जरूरी है ही, साथ साथ में आपको एनएसी का सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट चाहिए, यानी कि अप्रेंटिसशिप कोर्स जो चलाता है रेलवे उसका सर्टिफिकेट, या आपको 10th पास के साथ साथ आईटीआई किया हुआ होना चाहिए। यदि दोनों में से कोई एक रहेगा तो निश्चित रूप से हो जाएगा। यानी कि अभी जो टेंथ ग्रुप डी का जो वैकेंसी निकला हुआ था 2019 और 2018 का, उसमें तो ओनली 10th पास ही मांग रहा था, लेकिन अभी आईटीआई का होना ज़रूरी है। इसीलिए जो भी स्टूडेंट आईटीआई नहीं किए हैं, यदि ग्रुप डी के पोस्ट को भरना चाहते हैं तो वो लोग आईटीआई कर लेंगे या एडमिशन ले लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और साथ साथ में जो लोग आईटीआई किए हैं उनके लिए तो सुनहरा ही मौका है, क्योंकि निश्चित रूप से आने आ, यह बोल भी दिया गया है कि स्टूडेंट को आगे आने वाले वैकेंसी के लिए इसके तैयार रहना चाहिए और साथ साथ में इसी के हिसाब से आपका होगा। अब हम लोग देख लेते हैं, जान जाते हैं कि टेंथ जो पोस्ट है तो टेंथ पोस्ट के लिए कौन-कौन से मतलब ग्रुप डी में पोस्ट बचे रह गए हैं। तो जैसा कि दिया गया है यहाँ पे जो भी पोस्ट है आपका यहाँ पे टेक्निकल पोस्ट के लिए और साथ साथ में आपका कैटरिंग से रिलेटेड जो पोस्ट होता है उसके लिए यहाँ पे टेंथ प्लस आईटीआई मांगा गया है। लेकिन उसमें बहुत से कुछ पोस्ट ऐसे भी होते हैं ग्रुप डी में जो मेडिकल रिलेटेड होता है तो उसके लिए टेंथ मांगा जाएगा, लेकिन वो सब पोस्ट जो होते हैं उसकी वैकेंसी बहुत ही कम होती है। इसीलिए निश्चित रूप से जो लोग आईटीआई किए हैं उनको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। प्रेफरेंस क्या, उन्हीं वही लोग फॉर्म ही भर सकते हैं। तो आईटीआई करने वालों के लिए एक सुनहरा मौका होगा। यदि जो लोग भी आई आईटीआई नहीं किए हैं, यदि ग्रुप डी के पोस्ट में भरना चाहते हैं तो निश्चित रूप से उन लोगों को आईटीआई कर लेना चाहिए। यानी कि पहले ही रेलवे ने यह बता दिया कि आने वाले समय में निश्चित रूप से यह होगा, लेवल वन पोस्ट के लिए आपको आईटीआई करना जरूरी होगा। आप जो भी आई आई टी आई किए हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा मौका होगा। तो इस तरह से यह नोटिस था। आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और आप वीडियो को देखने के लिए थैंक यू. हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। Thank you, thank you very much.